प्रख्राइब करे वोकिक लाद डिय्जाइम कि अगला छो टवधा में आता है लाता है यह सब पिरे प्रफाहाई ल। इसके नाम से कि आपना पैज की शेटिंग कर सकते हैं अमेरा त्लिंदे में सारी पैज क्या अथ simplicity शार्कन करता चिंधkov ग्रूप में यह पेज है इसके अंदर सबसे पहला ऑफशन हागा मार्जिन का मार्जिन की ड्राफड़ाउं एरो पर आप क्लिक करेंगे तो तो आपके सामने इस तरह से drop-down list राइगी तो सभी को पता है margin क्या होता है? पेज के चारो तरफ जो जगा छोड़ी जाती है उसे margin कहता है ठीक है? आप लोगर मली कभी भी किसी भी जगा पर लिखते हो आपने सभी books में देखा है copies में देखा हम थोड़ी से उपर से जगा और चारो तरफ से थोड़ी थोड़ी जगा छोड़ कर लिखते है कभी भी किसी भी पेज में starting से यानि कि यहां से लिखना start नहीं करते है ठीक है? तो अभी अपन क्या कर रहा है? पहले हैं अभी क्या select है? नॉर्मल margin select है अब margin का use कम जादा क्यों किया जाता है? जैसे कि हमारे पास कुछ pages है अब आपको देख पा रहा है आपकी उपर भी कुछ जगा छोड़ी गई हो इस साइड भी और इस साइड भी हर चारो तरफ थोड़ी थोड़ी जगा छोड़ी गई है तो इसके according आप margin कर सकते हैं देखिए हम यहाँ पर जा रहे है अभी select है last custom setting नॉर्मल select है भी अपन नेरो पर क्लिक कर देते हैं तो आप देख पा रहा है कि आपका जो page है वो कैसा हो गया उसका जो margin है वो कम हो गया और इसकी उपर text जादा बन रहा है पहले हमारा जो text था यह तीन pages पर था अब जैसे कि हम यह last वाले page पर जितना भी text है पूरा डिलीट कर देता है तो आप हमेरे पास कितने pages है एक है अगर हम इसका margin कम करते हैं यहां पर जा रहा है और इसका margin कर देते हैं से margin पर जाएंगे, इसको margin को कम कर देंगे, narrow select कर लेंगे. तो यहां पर देखिए, बाकी का text इसी page पर आगी है, और फिर आप इसका print निकाल सकते हैं, आपको सिर्फ एक ही निकालना पड़ेगा, दो नहीं निकालने पड़ेंगे. इसके अलब और भी अलग-अलग type की margin दिये गए है, यहां से आप अपने according कोई साभी ले सकते हैं, wide है, इसमें इस तरह से आएगा, मतलब दोनों ये left side और right side ज्यादा margin आएगा, और ये इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है, ये आप सब करकर के देखना, फिर इसके बाद custom margin option पर जाएंगे, तो यहां पर आपको इस तरह से dialogue box मिलेगा, इस dialogue box में, top, top, bottom, left, right, select है, तो यहां से आप select कर सकते हैं, top में आपको कितना margin रखना है, top में और bottom में same margin रहता है, और left में और right में same margin रहता है, आप चाहें तो कम जाला कर सकते हैं, लेकिन हमीशा यही रूल है तो यहां से आपको कर सकते हैं, और top में और bottom में same रहता है, और left में रहता है, यहां पर preview दिखा रहा है, ठीक है, तो यहां से हम बढ़ाते हैं margin, देखे बढ़ रहा है, अगर आप OK कर देंगे, तो यह select हो जाएगा, इसी तरह से bottom में बढ़ा रहे हैं, तो यह देखे बढ में बढ़ जाएगा, इसके बाद left में आपको बढ़ाना है margin या फिर कम करना है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं, और रूख ही कर देंगे, तो यहां से जैसा भी हम select करेंगे, उसके according हो जाएगा, ठीक है, अगर आप अपने according लेना चाहते हैं, और यह पहले सी पनी हुए है अपने according नॉर्मल यह है, यहां से आपन क्लिक करेंगे, तो यह इस तरह से आजाएगा, ठीक है, कल लेंगे आगे समझ में इतने में किसी को कोई route है, अब इसकी बाद अगला है orientation, और इसकी बाद अगला है orientation, में आपकी सामने दो option मिलेंगे, इसकी drop down arrow पर क्लिक करेंगे portrait और land scap, अभी जो normal default select है, वो क्या है portrait, अगर आप इसको land scap में करना चाहते हैं, तो यह इस तरह से आपका page जो है, मतलब उसकी bit जाद आएगी चौडे में आएगा, ठीक है, तो यहां से अपन इसका normally select कर लेते है portrait, ठीक है, अपन इसको जूम कर लेते हैं, इसके बाद लेकिन इसका normally use क्या होता है, पेज साइस का अपन इसको जाद ही चोटा हो गया, थोड़ा थोड़ा सा, अपन इतना बड़ा पल देते हैं, ठीक है, तो अभी आपर साइस पर जा रहा है, तो यहां से आप किस साइस का page लेना चाहते है, आपने कॉपिया देखी होंगी, आपने पर प्रिंटाऊट के लिए यूज करते हैं, इसका है यह is किरी फोड़ और ने का लिए थे क्लिक करें के तो यह उस तरह से आपको तेखेगा, क्या रहता है, अगर आपको किसी भी page का printout निकाल रहा है, तो प्रिंट आउटने के लिए आपन क्या करते है, प्रिंट अगर मान लीजिए आपने यहां से कोई बड़ा पेस्लेक कर दिया है और प्रिंटर आपका A4 निकालता है तो वह आपका एक्साइरिया होगा उसको काट देगा लेकिन निकालेगा वह एफोरी ठीक है कलम ने आपको बताया था कि आप जैसे पेज लगाओगे उसमें बैसे ही अगर पेज वह निकालेगा लिए तो आपने यहां से क्या करेंगे अगर जैसे कि आपको स्डिएर पनाने के लिए चाहिए तो आपको इसा भी पेज साइज स्लैक कर सकते हैं, नॉर्मल रहता है A4, ठीक है इसके अलावा लैटर, इन दोनों में थोड़ा सांतर रहता है, लैटर में और A4 में, A3, A4 से भी बड़ा पेज होता है, इतना बड़ा है कि जो दो पेज में आ रहा था टेक्स्ट वो एक ही पेज में आ गया और ह इस तरह से आप यहां से पेज अपने अकॉर्डिंग कर सकते हैं कि आपको कितने पेज में चाहिए, ठीक है, अलग अलग टाइप के यहां पर आपको पेज मिल जाएंगे, समझ आ रहा है समझ में, तो आपन यहां से साइज ले लेते हैं A4, अगर आपको प्रिंट निकालन है तो आप A4 लोग है, इसके बाद अगला है यहां पर कॉलम, जैसे कि अभी आप देख रहे हैं कि हमारा जो भी टैक्स है वो एक ही पेज पर आ रहा है, मतलब पेज एक ही पेज पर नहीं, एक ही पेज में एक ही पेराग्राफ आप चाहते हैं कि यहां पर आनः चाहिए, तो आप यहां से कॉलम की डॉप डाउन एरो पर क्लिक करेंगे वन स्लेक्ट है हम यहां से टू स्लेक्ट करें तो आप देखेंगे कि इस तरह से यह हमारा जो टेक्ष्ट है वो टू कॉलम में डिवाइड दाएगा अब आगे अगर आप कुछ लिखेंगे तो वो भी इसी तरह से आएगा टू कॉलम में ठीक है एक बार आपने स्लेक्ट कर लिया फिर सभी में टू कॉलम में याएगो अगर आपको और कॉलम बढ़ाने है थ्री कॉलम में चाहिए तो आप ठी कर देंगे यहां से यह देखे, त्री कॉलम में आने लगेगा, आपने देखा होगा, बुक्स में इस तरह से अलग-अलग कॉलम बनी रहते हैं, ठीक है, इसके बाद यहां से आप लेप्ट और राइट, लेप्ट पर करेंगे तो यह इस तरह से आएगा, लेप्ट का कॉलम चोटा और राइट का कॉलम बढ़ा, ठीक है, इसके बाद इसी तरह से राइट पर क्लिक करेंगे तो यह राइट लेप्ट का कॉलम बढ़ाएगा और राइट का चोटा और इसके अलावा अगर आप चाहते हैं, अपने अकोर्डिंग को नॉर्मल करना चाहते हैं, तो पन पर क्लिक कर दो, नॉर पर मिल जाएंगे, अभी one select है, हम यहां से two select करते हैं, तो यह देखिए, number of column क्या है, two, आप बढ़ाना चाहते हैं, बढ़ा सकते हैं, four, five, six, जितने चाहते हैं, कर सकते हैं, लेकिन बहुत जाद हो जाएंगे, अपन five कर देंगे, तो यह देखिए, ऐसे आएगा, ठीक है, फिर से हम इसी पर जा रहा हैं, इनको हम two ही कर देते हैं, आप direct लिग भी सकते हैं, इसके बाद, इसके बाद यहां पर क्या आ रहा है, width और spacing, बिट अगर आप बढ़ाएंगे, तो यह कितनी मोटे करने आप, यह इस तरह से कर सकते हैं, बिट बढ़ानी हैं, इनकी spacing, इन द आप और right select करोगे, तो यहां पर इसके option आप जाएंगे, जैसे कि आपन को यह first बाले की width बढ़ानी है, और second जो है, उसकी width कम करनी है, तो आप इस तरह से कर सकते हैं, और यहां से spacing बढ़ानी है दोनों के बीच में, तो आप spacing बढ़ा सकते हो, कर लेंगे, जो भी आप यहा इसको okay कर देते हैं, जो यहां से भी आप कर सकते हैं, जो इसके बाद अगला option है, breaks, breaks के drop down arrow पर क्लिक करेंगे, तो आपको बहुत सारे options यहां पर मिल जाएंगे, जैसे कि अभी हमने यहां पर insert tab में पढ़ा था हमने page break option, तो first option वही है, आपका click कहां पर है, यहां है हमारा click तो हम page layout में जा रहा है, breaks option में जा रहा है, पेज पर क्लिक कर देंगे, तो क्या होगा, हमारा page break हो जाएगा, जहां भी आपका